सुप्रभात। और आज गुड मॉर्निंग के साथ हम लोग बात करने जा रहे हैं, क्योंकि जिनका भी सिलेक्शन हो चुका है उन सबको हार्दिक शुभकामनाएं और वो इंटरव्यू के लिए अपनी बहुत तीव्र और बहुत अच्छी तैयारी से जुट जाएं। उनकी बात खैर हम लोग किसी और दिन करेंगे, आज सफल होने की बात हम नहीं करेंगे। उनकी बात करने के लिए पूरा जमाना पड़ा हुआ है, डेली उनकी बात हम लोग करते हैं, लेकिन आज उनकी बात करेंगे जिनकी बात साथ ही कोई करता हो या वो स्वयं अकेले कर रहा होगा अपनी बात, किसी चुपचाप कोने में आंखें डबडबाई होंगी उसकी। आज हम उन सब की बात करेंगे जो हर pdf फाइल में अपना नाम देखता है, रोल नंबर देखता है, लेकिन अंततः उस pdf फाइल में उसके रोल नंबर, उसका अनुक्रमांक या उसका नाम उसको नहीं दिखता है और वो किसी कमरे के कोने में, किसी गाड़ी के बाएं सीट पर या किसी पेड़ के नीचे बैठ के अपने अंदर चलने वाले उस धुंध को अकेले झेलता है, क्योंकि उस वक्त उसकी पीड़ा को सुनने वाला कोई और नहीं होता है। तो आज स्टूडेंट्स हम लोग बात करने जा रहे हैं uppcs mains 2023 में जो छात्र असफल तो नहीं कर सकते, जो छात्र किसी कारणवश उस pdf फाइल में अपना जगह नहीं बना पाए हैं और जो uppcs प्री या अन्य 22 या मेंस किसी में भी लगातार प्रयास करने के बावजूद भी हर बार एक दो नंबरों से, दो तीन चार पाँच दस नंबरों से असफल रह जाते हैं, या तथाकथित रूप से कहा जाए तो उस सफलता की श्रेणी में नहीं आ पाते। इसका दर्द क्या होता है, इसका गम क्या होता है, ये भली बात मैं जानता हूँ, क्योंकि मैंने एक दो नहीं PCS के साथ साथ इंटरव्यू दिए हैं। मेरे बहुत से स्टूडेंट जानते हैं, लेकिन जब तक नहीं हुआ तो बड़ी कठिनाई होती थी। और फिर जब एक जॉब के लिए आप लोग रो रहे होते हैं तो बड़ा कष्ट होता है। हालांकि आज की डेट में मैं देखूं तो मैं केंद्रीय विद्यालय में भी रहा, नवोदय विद्यालय में भी दो साल रहा लगभग, फिर अभी असिस्टेंट प्रोफेसर डिग्री कॉलेज में भी रहा, PCS 22 में भी चयन हुआ। तो अब तो खैर जॉब की भरमार है, तो उस प्रक्रिया से बाहर मैं निकल आया हूँ, लेकिन उसका जो दुख और दर्द होता है वो भली भांति मालूम है। आप चुपचाप बैठे रहते हैं, आपका मन नहीं लगता, कोई आपसे, इवन आपका दोस्त हो भी जाता है और आपसे कहते हैं उसका चयन हो गया, तो आप कहते हैं हाँ ठीक है भाई बधाई हो, लेकिन आपके अंदर मन का जो द्वंद्व चल रहा होता है उसकी पीड़ा को सिर्फ और सिर्फ आप समझ सकते हैं। आपका कितना भी क्लोज रिलेटिव हो वो आपकी पीड़ा को नहीं समझ सकता। रहीमदास ने कहा ना, रहीमन निज मन की व्यथा मन ही राखी होगे, सुन इठलइये लोग सब बाट न ले कोई। क्योंकि उस वक्त जो पीड़ा और जो तूफान आपकी आंखों में होता है ना, उसको आप बयान नहीं कर पाते। ऐसा लगता है कि आखिर हमने ऐसा क्या किया, इतना बेहतर किया, इतना प्री कायदे से पढ़ के गए थे, इतना मेंस में डायग्राम चार्ट सब कुछ बना कर आए, फिर मेरा ही क्यों नहीं हुआ, क्या ऐसी कमी रह गई जो हमने नहीं किया।
वो है ना कि मौत का इलाज हो शायद, ज़िंदगी का कोई इलाज नहीं है। तो इसी तरह की है कि, है ना, जरा सी हमने क्या गलती की, वो कहते हैं ना कि ये जब्र भी देखा है तारीख की नज़रों ने, ये जब्र भी देखा है तारीख की नज़रों ने, लम्हों ने खता की थी सदियों ने सजा पाई है। लम्हों ने खता की थी सदियों ने सजा पाई है। मतलब एक नंबर की खता, दो नंबर की खता हमको पूरे वर्षों से दी जाती है। क्यों ऐसा होता है? आज मैं ये नहीं कहूंगा कि आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, वो आपकी इच्छा हो आप करें ना करें, लेकिन प्लीज़ उन असफल छात्रों को मत कहिए, उनको सफल, वही ना, उनको ये कहिए कि वो वो वीर योद्धा है जो बार बार लड़ने की हिम्मत रखते हैं, उन तक ये वीडियो मेरा जरूर पहुंचाइए, क्योंकि उनमें से अभी कोई 2024 टॉप करने जा रहा है, उनमें से कोई जीडीसी में जाने वाला है, उनमें से कोई कहीं जाने वाला है। तो आपको क्या करना है? हाँ जरूर है, शोक मनाने का समय है, वो आप मनाएंगे और मनाना भी चाहिए, है ना। सीधी सी बात है, किसी ने कहा है ना कि वो सीने में जलन आंखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा क्यों है। सीने में जलन आंखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा क्यों है। तो आज देखो बड़ी मात्रा में परेशान लोग मिलेंगे। आप देखिए ना कि मात्र चार सौ इक्यावन लोग निकाले गए, भाई क्या है, और इतने लोग मेंस दे रहे हैं, इतने लोग प्री दे रहे हैं, उनमें सब गधे नहीं है। तो अब आपको इस बार फिर से बेहतर ढंग से उठना है। स्वामी विवेकानंद कहते हैं, उठो मेरे शेरो, इस भ्रम को मिटा दो कि तुम एक निर्बल हो, तुम एक अमर आत्मा हो। उत्तिष्ठम जाग्रत प्राप्त वरेण्य बोधितम, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य न प्राप्त हो जाए। ठीक है, एक दो दिन का शोक मनाएंगे, लेकिन इस बार ऐसी मेहनत करेंगे कि आयोग को भी दौड़ के हमें बुलाना पड़ेगा। है ना? जागता तभी जहान है कि उसे जब विपत्ति जगाती है, हंसना छोड़ बच्चे भी चिंतन करने लगते हैं। दिनकर जी बहुत अच्छी लाइन कहते हैं, जागता तभी जहान कि उसे जब विपत्ति जगाती है, हंसना छोड़ बच्चे भी जब चिंतन करने लगते हैं। तो अब आप जाग जाइए, आप सब कुछ पा सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। छोड़ो एक नंबर दो नंबर का रोना, इस बार ऐसा काम करेंगे हम सौ नंबर ऊपर रहेंगे और वो सीट हमको मिल के रहेगी। दिनकर जी फिर एक लाइन लिखते हैं, ब्रह्मा से कुछ लिखा भाग्य मनुष्य नहीं लाया है। ये भाग्य भाग छोड़ दीजिए, ब्रह्मा से कुछ लिखा भाग्य में मनुष्य नहीं लाया है, अपना सुख, अपना सुख उसने अपने भुजबल से ही पाया है, अपना सुख उसने अपने भुजबल से ही पाया है। याद रखिए इस बात को। आज मैं ये भी नहीं बताऊंगा कि आपको तैयारी के लिए क्या क्या करना, उस पर हम लोग बात अगले दिन कर लेंगे। बहुत समय मिलता है, डेली समय मिलता है। आज सिर्फ हमें अपने आप को जगाने का समय है कि यार आखिर हमारा ही ऐसा क्यों हो जाता है।
मैं देखता हूं मेरे कल कितने स्टूडेंट थे जिनका एक दो दो नंबरों से पीटी में रुक जाता है, आंसू बेचारे बहाते रहते हैं, मेंस में नहीं हो रहा, उनके अंदर कोई कमी नहीं है, बस कमी है तो आत्मविश्वास का। और आप अपने आत्मविश्वास को बहुत ऊपर तक ले जाइए। दुष्यंत कुमार कहते हैं, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता है, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता है, एक पत्थर तो जरा तबीयत से उछालो यारो। तो इस बार आपको जिनका भी नहीं हुआ चलिए ठीक है, उनको बधाई दीजिए जिनका हो गया है। आप गिरे नहीं है, आप चुके नहीं है, आप डरे नहीं है, आप कायर नहीं है, आप सूरमा हैं, आप वीर हैं, धीर हैं। उठिए फिर लड़िए। आपको किसने रोका है और कौन सी ऐसी चीज है जो आप पा नहीं सकते? बस कहीं ना कहीं आपको यही देखना तो बाकी है ना, क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, है ना। तो अपने आप को अपने, ठीक है, आपका आक्रोश होना स्वाभाविक है, आपके अंदर रोष भी होगा, मन भी नहीं लगेगा पढ़ने का, तो एक दो दिन जितना लगता है ना लगने दीजिए, क्योंकि अब समय नहीं है। चौबीस का संकनाद आपके सामने है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे कातिल है। अरे उस यूपी से रहने वाले हैं आप, बिस्मिल अजीमाबादी वालों, है ना। तो अपने आप को आप, है ना, वो इस तरह से अपने आप को आप मेंटेन करेंगे, ये आप बेहतर जान सकते हैं, कोई नहीं बता सकता आपको। देखिए मैं भी आपको यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ, बताता हूँ, लेकिन मैं फिर से कहूँगा कि कोई भी चैनल, कोई भी कोचिंग, कोई भी संस्थान, कोई भी गाइडेंस आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकता जब तक कि आप अपना सिलेक्शन स्वयं नहीं चाहेंगे, या आपको स्वयं करना है। नहीं तो फिर वो गोदान में लिखता है ना, रह गई जिंदगी किसानों की नासूर बनकर, रह गई है जिंदगी किसानों की नासूर बनकर, मर रहा हर रोज होरी, जिंदा है गोबर मजदूर बनकर। उस तरह नहीं करना है। हाँ, आपको जहां पर लगेगा वहां पर मैं मिलूंगा। आपकी जो अनगाइडेंस जहां से भी पढ़ते हो, मैं कभी किसी की वो बात नहीं करते, लेकिन अब आपको ही जुटना होगा। अब आप फिर से उठ खड़े होइए, समय नहीं है। तीन महीने मात्र प्री के हैं और उसके बाद तीन ही महीने आपको मेंस के मिलने वाले हैं। एक दो दिन सुख मनाइए, लेकिन फिर से अपनी किताबों में खो जाइए। और इस बार इस तरह हम लोग मेहनत करेंगे ना कि आयोग को भी आपके लिए द्वार खोलना पड़ेगा। अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला। किसी ने बहुत सही कहा है, अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। मशहूर बदायूनी जी का शेर है, अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। तो आपके दिए में जान है, आपके दिए में तेल भी है, बाती भी है, तो अब आप ही बचेंगे। और अगली बार pdf में आपका नाम फड़फड़ाता हुआ आएगा तो इन सभी आंसुओं का मोल चुका देगा।
है ना। तुम्हारे दिल की भी चुभन जरूर कम होगी, बिल्कुल कम होगी। डॉक्टर कुंवर बेचैन साहब कहते हैं कि तुम्हारे दिल की चुभन भी जरूर कम होगी, किसी के पांव से कांटा निकाल कर तो देखो, किसी के पांव से कांटा निकाल कर तो देखो, है ना। तो परेशान मत होइए, निश्चित है आप तीन चीज मेरी बात फॉलो कीजिए। मैंने इतने एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, मेरे कितने स्टूडेंट्स को पढ़ाया है, लेकिन मैं हमेशा उनसे कहता हूं अगर तीन बातें आपके अंदर हैं, साहस, लगन और धैर्य, करेज, कंटिन्यूटी एंड पेशेंस, साहस, लगन, धैर्य, और ये तीन चीज अगर आप अपने पास रखते हैं तो आप किसी भी एग्जाम में, क्या बात है PCS, आप हर जगह सफल होंगे। लेकिन आज एक वादा करिए आप सब कि आज आप शोक जो भी मनाना हो मना लीजिए, लेकिन आप अपनी कमियां स्वयं ढूंढिए। आपको लगता है तो मुझे पर्सनल मेरे टेलीग्राम पर मुझे मैसेज कर दीजिए। व्हाट्सएप नंबर मेरा seven two three seven eight five three one nine seven है, बहत्तर सैंतीस पचासी इकतीस सत्तानवे, सेवन टू थ्री वन है ना, seven two three seven eight five three one nine seven. आप अपनी पर्सनल कमियां निकाल लीजिए। आज आप विचार कीजिए अपने आप में कि हमारा प्रिया मेंस में कहाँ हुआ। आपकी कमी आपसे बेहतर कोई कोचिंग वाला, कोई यूट्यूब वाला, कोई बड़े भैया, कोई गाइडेंस, कोई छोटा भैया नहीं बता सकता। ये सिर्फ आप ही जान सकते हैं कि आपका निशाना कब और कहाँ और क्यों चूक गया। हो सकता है कुछ कमी रह गई हो तो आप बताइए, और अगर आपको समझ में नहीं आती है तो हम लोग बातचीत करेंगे। अगर आपने ऐसा किया तो दावा मैं करता हूं इस बार कि इस बार आपको कहीं और से नहीं पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ आप पूरा स्वयं पढ़ेंगे और हम आप मिल के आपको आयोग को फुड़वा देंगे। इस बार हंड्रेड परसेंट आप प्री क्वालिफाई करेंगे, हंड्रेड परसेंट मेंस क्वालिफाई करेंगे, बशर्ते आप जरा सा सहयोग कीजिए और अपने आप के लिए खड़े हो जाइए। फिर वही स्थिति रहेगा कि तालीम का असर है, ऊंचा हमारा असर है, तालीम का असर है, ऊंचा हमारा असर है। फिर अज्ञेय वाली लाइन आपको कहनी पड़ेगी लास्ट में, श्रेय नहीं कुछ मेरा, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में, वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। आप छोड़ दीजिए ऊपर पर, अपनी मेहनत पर दुगने से जुट जाइए। और ये अज्ञेय की लाइनें मेरे लिए बहुत बेहतर है, मैंने बहुत बार इनको लाइन सुनी है, है ना। तो निश्चित रूप से समय जरूर आपके लिए आज कठिन होगा, लेकिन उस कठिन मौसम से निकल जाइए और अब आप गुलाबी मौसम की ओर बढ़िए, क्योंकि अब आपके लिए इतना समय नहीं है कि आप अधिक रो भी पाए।
अब अधिक नहीं है, क्योंकि दिन ही कितने बचे हैं, जल्द ही विज्ञापन आने वाला है। उस विज्ञापन में कैसे क्या पढ़ना है, इस बार कितना पढ़ना है, किस तरह हम उसको करेंगे, उसको लेकर हम लोग बाद में बात करेंगे, कल परसों बात कर लेंगे, बहुत समय है। लेकिन आज आपको जगाने का समय है, आज आपको जगाने का समय है, क्योंकि आपका दुख है, आपके दुख में साथ खड़े होने का समय है, है ना। और फिर आप जो चाहेंगे आप वो पालेंगे, बशर्ते अपने आप को उस स्थिति में ढाल देना है। उस स्थिति में ढालेंगे और लगातार मेहनत करते रहेंगे तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे, आपको कोई रोक नहीं सकता। क्योंकि आप तो मतलब वही बात है ना, आइंस्टीन से कहा गया, क्या नाम, सॉरी, थर्मा एडिसन से, कि आप इतनी बार असफल हुए, बोले मैं असफल नहीं हुआ, मैंने इतने बार ये प्रयोग करके सीख लिया है कि किन किन प्रयोगों में सफल नहीं हुआ जा सकता है। तो आप तो वो सीख रहे हैं और उस बार पहुंच जाएंगे, है ना। तो अब जाकर के इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिए और उन लोगों तक जरूर शेयर करिए वीडियो, ताकि उनकी कुछ पीड़ा कम हो सके, है ना। वही बात है ना कि इस शहर में चलती हवा और तरह की, जुर्म और तरह की, सजा और तरह की, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप लगातार आप पढ़ाई करिए, आप मन से स्ट्रांग बनिए, साहस लगन धैर्य को साथ रखिए, अपने आप पर, अपने आराध्य जिसको मानते हैं उस पर विश्वास रखिए और उठ जाइए फिर से। आप अमर शेर हैं, आप उस दहाड़ को निकालिए। और लास्ट में भगत सिंह स्वयं कहते हैं, सरदार भगत सिंह का नाम आपने सुना, मेरे जज्बातों से इस कदर वाकिफ है कलम मेरी, मेरे जज्बातों से इस कदर वाकिफ है कलम मेरी कि गर मैं इश्क भी लिखना चाहता हूं तो इंकलाब लिखा जाता है, कि गर मैं इश्क भी लिखना चाहता हूं तो इंकलाब लिखा जाता है। उस तरह करके आप करिए कि आप जो कुछ लिखेंगे इस बार आयोग के नाम ही लिखेंगे। और अल्टीमेटली अगला जब pdf आएगा, अगली जब pdf फाइल खोलेंगे तो आपका नाम होगा, आपका अनुक्रमांक होगा और आपकी आंखों में फिर से आंसू होंगे, लेकिन वो आंसू खुशी के होंगे। उसमें कहीं ना कहीं आपकी पूरी मेहनत और पूरे धैर्य और पूरी लगन का एक प्रमाण होगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।